मेरा नाम सुन्य कुमारी है, मैं सभी से यह रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जादा से जादा मदान करने आएं, गर्मी की बिल्कुल भी टेंशन मत लिजेगा, यह हमारा रास्टे पर वे हैं, और हमें जो आफ मिला है, घर पर एंजॉय करने के लिए नहीं मिला है, हम लोग 20 मही को उत्तर प्रिदेश के कई जिलो पर लोगसभा के लिए मतान होने जा रहे हैं, इसी बीच एक पिंक सूट वाली मैडम काफी वाइरल हो रही है, इनकी सोशल मीडिया पर चर्चा की जा रही है, आईए जानते कौन है यह पिंक सूट वाली मैडम और क्या लोग इनके बारे में बात कर रहे हैं, जासी के केंद्रे विद्याले नंबर दो में शिक्षिका के रूप में कारिरत संध्या कुमारी को इस बार पोलिंग ऑफिसर की जिम्मेदारी दी गई है, संध्या कुमारी ने अपनी पहली चुनावी ड्यूटी के लिए पिंक सूट पहनने का निर्ले लिया और ये लोग सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है, संध्या कुमारी ने बताया कि वे चुनाव के लिए बहुत ज्यादा उच्साहित है, उनका कहना है ये पहला अफसर है जब मैं चुनावी ड्यूटी कर रही हूँ, लोग तंत्र के महापर्व में भागीदारी निभाने के लिए मैं बेहत उच्साहित हूँ, जाला ताफी में से कोशिश करते हैं, मैं ये कोशिश नहीं की क्योंकि मुझे लगा कि ये मेरे लिए एक अपर्चुनिटी है गौर्वर्मेंट के साथ उसके अपना कॉंटिबुशन करने की कि मैं समाज की बैतरे के लिए अपना भी योगदान दे पाओ, जिस तरह से लोग त्योहार पर तयारी करते हैं, उसी तरह संध्या कुमारी ने भी चुनावी ड्यूटी के लिए खुद को तयार किया है, 19 माई को भोजला मंडी से पोलिंग पातियों को रवाना किया गया, और इस दौरान संध्या कुमारी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो गई, लोग उनके पिंक सूट और चुनावी जोश को देख कर तरह तरह के कमेंट कर रहे हैं, ये पहली बार नहीं है जब किसी पोलिंग आफिसर की तस्वीर वाइरल हुई है, 2019 के लोकसभा में पीली साडी वाली पोलिंग आफिसर रीना दिवेदी की तस्वीर भी खूब वाइरल हुई थी, इसी तरह इस साल के प्रथम चरण में एक लाल सूट वाली पोलिंग आफिसर की तस्वीरे भी जादा समझाता है लोकल 18 के लिए 86 से शाश्वत सिंग की रिपोर्ट